तो देख सकते हैं यहां पर मैं भी टाइप कर रहा हूं जब से इंडिया में गेमिंग का क्रेस बढ़ा है लोग को RGB वाली चीज़े काफी ज्यादा पसंद आ रहे हैं जैसे कि RGB कीबोर्ड, RGB माउस या फिर लैपटॉप में जो RGB कलर के लाइट्स आते हैं वो या फिर कोई भी RGB कलर वाली चीज़े लोग को बहुत ही ज्यादा पसंद आ रहे हैं तो अगर आप लोग को भी RGB लाइट्स वाली चीज़े पसंद दे तो आज ही इस वीडियो में आप लोग को बताऊँगा किस तरीके से आप लोग अपने फोन में RGB कीबोर्ड को इनेबल कर सकते हो साथ ही इसमें कफी तरीके के एनिमेसन को सेट कर सकते हो जो कि द और भी Android tips and tricks लेटर वीडियो लेकर आता रहता हूँ So hello guys मैं हूँ अदित के आप देख रहे हैं अदित नएट YouTube चैनल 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 वीडियो स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि आप लोग देख पार होगाँ यहाँ पर मेरा keyboard अभी normal है तो अभी यहाँ पर मैं इसको change करने वाला हूँ तो आप लोग इस keyboard को RGB में convert करने के लिए सबसे पहले एक application को download कर लेना होगा जिसका link आपको वीडियो के description में नहीं मिलेगा वीडियो को आप लोग देखते रहोगा app का name और कहां से आप लोग उसको download कर सकते हो सारी सीज़े वीडियो में आप लोग को पता चल जाएगा तो जब आप लोग application को download कर लोगे तो उसको open करना open करने के बाद काض का 750 लेकर देखने का इनेभए 6000 वीडियो के वे चलते हैं अपने keyboard को open करके पहले तो देखते हैं एक किस ratio आया है तो देख सकते हो guys कुछ इस तरीके का RGB keyword आ चुका है और यहां पर दिखने में बहुत ही ज्यादा cool लग रहा है मतलब बहुत ही ज्यादा मज़ेदार है और आप लोग जब इसको use करोगो ना तो बहुत ही मज़ा आने वाला है जब आप लोग इसको press करते हो ना तो vibration भी होता है और साथ ही जिस भी character पर आप लोग क्लिक करते हो वो एक pop-up सबन के भी दिखता है और देख सकते हो इसका lightning animation है आप लोग इसको change भी कर सकते हो guys तो वो कैसे करना चली सब सब ले तो वो बता देता हूँ तो guys इस application में आप लोग काफी सारे animation देखने को मिल जाते है जैसी कि देख सकते हो पहला वाला हम लोग उने ये वाला enable किया था आप चली दूसरे वाले के enable करके देखते है भी यहाँ पर यह बैने select कर लिया है और यहाँ पर देख सकते हो guys कुछ इस तरीके का animation आज चुक ह आप लोग को देख सकते हो एक कुछ इस तरीके का है और इसमें आप लोग का light change होता रहेगा देख सकते हो अभी यहाँ पर blue हो चुका है फिर green हो रहा है और कुछ इस तरीके से होता रहेगा मुझे तो सबसे पसंद आता है वह जो सबसे starting में था वह वाला जो की RGB था full to RGB य एक last में वह भी आप लोग को दिखाता हूँ यह वाला जो है आप लोग को काफी पसंद आएगा I think so क्यूंकि यहाँ पर देख सकते हो अप ही मैं यहाँ पर देखो कुछ भी नहीं है normal सा keyboard लग रहा है बट अगर मैं यहाँ पर type करता हूँ तो देखो का ऐसा लगेगा यह म मैंने असुस के रॉग लेप्टोप में यह वाला सेटिंग किया हुआ है देखा है मैंने बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है एक्जैक्ट वही सेटिंग यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है जो कि देख सकते हैं इतना ज्यादा मज़ेदार लग रहा है तो जितने भी देखने को दिखा दिया अब यहाँ पर निंचे आप लोग कुछ ऐखने को मिल जाते चलिए वह भी यहाँ पर देख लेता है यहाँ पर लोग कुछ तरीके का बबल वाला एफेक्ट आता है या फिर लएगा की वाटर है आपके स्क्रीन पर यह बढ़िया लगता है उसका भी लगवक सेम ही लग रहा होगा अब जब आप लोग अपने हाथ में लोगे इसको यूज करोगे तो आप लोग को पता चलेगा उसके बाद गयाँ यहां पर एक और यह वाला इफेक्ट है जो कि देख सकते बहुत ही बढ़िया लगता है यार मतब एक की को प्रेस करो उसके एक बहुत इम बढ़िया फीचर आप लोग को बताता हूँ तो माल लीजी आप लोग को ये वाला पसंद आया effect तो यहांपर सेव कीबोर्ड का उप्सन आता है तो आप लोग को यहांपर यह वाला जो effect है set हो जाएगा अब बात करतेगा इस application के कुछ और functions के बारे में तो सबसे बढ़िया मज़िदार option है guys वो है sound on key press का इस पर आप लोग click करोगे तो इसका यहाँ पर आप लोग keyboard के साथ कैसा sound चाहते हो जैसे कि आप लोग किसी key को press करते हो तो आप लोग को किस तरीके का sound चाहिए वो यहाँ पर आप लोग को select करना है काफी सारे sounds एवलेबल है देख सकते हो भी add आया है तो add को cut करना पड़ता है ठीक है और जो भी sound आप लोग select करते हो जब भी आप लोग keyboard पे key press करोगे आप लोग का वो sound यहाँ पर सुनाई देगा जैसे कि यहाँ पर mechanical keyboard का तीन options एवलेबल हैसे मैं आप लोग को सुना देता हूं तो देख सकते हो तो पहला तो आप लोग ने सुन लिया दूसरा सुना देता हूं दूसरा देख सकते हो तीसरा भी यह वालो बहुत ही बढ़ी है गाईस इसको मैं भी select करके आप लोग को दिखाता हूं उससे पह लिए यहाँ पर मैं इसको select कर लेता हूं इसको मैंने select कर लिया अब यहाँ पर मैं आप लोग को typing करके दिखाता हूं तो देख सकते हूं यहाँ पर मैं भी type कर रहा हूं कारे fonts available हैं यहाँ पर यहाँ पर keyboard layout का भी option है जहाँ पर कि आप लोग इसके size को घटा बढ़ा सकते हो सारे keys के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए सारे कुछ यहाँ पर सेट अप कर सकते हो यह तो मैंने नहीं किया पहले से जो भी था वह सही था so row number keys तो इसको आप लोग को enable कर देना है आप लोग के लिए ज्यादा बैटर होगा उसका और भी कुछ options है जैसे की vibrate on key press तो यहाँ पर मैंने इसके enable रखा है तो वह feel काफी बढ़ी हाता है जब हम लोग keys को press करते हैं उसका और भी कुछ-कुछ options है guys जो कि आप लोग के काम आने वाले तो आप लोग इसको देख के set कर सकते हो तो आप बात करते हैं कि इस application का name क्या है इस application का name है LED keyboard जिसको कि आप लोग play store से download कर सकते हो साथ ही इसका download link आपको मिल जाएगा comment section के pinned comment में ठीक है मैंने वहाँ पर comment में pin करके रख दिया है वहाँ पर जाके आप लोग दे पसंद आया होगा एंड यह वीडियो पसंद आएगा तो अगर वीडियो पसंद आदे वीडियो को like कर दो चैनल पर नहीं तो चैनल को subscribe कर लोगा इस कि यहाँ पर मैं ऐसी वीडियो से लेकर आतरा हूं और हाँ कोई problem आ रही हो तो आपने मुझे comment section भूच सकता हूं मैं वह